गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डेज। काफ़ी देखिए हम यहाँ पर जो ये मेरा बिस्तर वगैरह है, यहाँ पर हम सोते हैं। तो अब उठने के बाद हम सीधा चलते हैं। अब थोड़ा सा दिखाता हूँ मैं आज कितना ज़्यादा टेम्परेचर कम है। फोग बहुत ज़्यादा है। फोग का कंसेप्ट आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में। ज्योग्राफी में फोग का कंसेप्ट आता है कि जब जो है कोल्ड एयर, कोल्ड एयर नीचे रहती है, वार्म एयर ऊपर रहती है। सरफेस कोल्ड एयर और अब वाली वार्म एयर जब कॉन्टैक्ट में आते हैं तो फोग का फॉर्मेशन होता है। तो आप जब ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो आपको ये दिखेगा किस तरह का देखिए फोग है। इधर आप सभी को पता है काफ़ी ज़्यादा नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो ये देख सकते हैं मतलब एकदम विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो गई है इस फॉग की वजह से। तो ये इधर उधर देख सकते हैं कुछ <laughs> समझ लीजिए कि दिन का टेम्परेचर जो है छः से पाँच डिग्री तक चला जाता है, छः से पाँच डिग्री तक दिन का टेम्परेचर चला जाता है। तो और रात का तो थोड़ा बहुत और भी कम हो जाता है। तो आप ये देख सकते हैं काफ़ी इधर उधर कोई नहीं दिखाई दे रहा ठंड की वजह से। तो अब चलिए सीधा चलते हैं अपने स्टडी टेबल पर, आज की स्टडी को करते हैं स्टार्ट। होप आप जो है वीडियो को लाइक कर रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, आपको अच्छी लग रही है। तो अब देखिए अब जो हमारी स्टडी होगी, अब हम करते हैं एक स्लॉट लेते हैं इन्वायरमेंट का। इन्वायरमेंट का स्लॉट लेते हैं इन्वायरमेंट का। और इन्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि प्री ओरिएंटेड होता है। उसके बाद सबसे पहले जो इन्वायरमेंट होता है काफ़ी प्री ओरिएंटेड आप सभी को पता है। तो इन्वायरमेंट की स्टडी मतलब प्री क्लियर करना है तो काफ़ी लगभग अगर इन्वायरमेंट के अगर हमने जो है सेवनटीन हर साल जो है fifteen to seventeen questions environment से आते हैं। मान लीजिए अगर ट्वेल्व टू ट्वेल्व टू थर्टीन अगर हम कर पाते हैं तो ये समझ लीजिए फिफ्टी परसेंट काम हो चुका है हमारा, फिफ्टी परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है। इन्वायरमेंट का वेटेज क्यों होता है? क्योंकि उसमें इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का प्री भी जो है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस वालों का प्री जो है उसमें इंक्लूड हो जाता है, तो इसलिए इन्वायरमेंट का वेटेज बहुत ज़्यादा हो जाता है। इन्वायरमेंट देखिए कुछ इन्वायरमेंट के क्वेश्चन आ जाते हैं तो हम हम सोचते हैं कि साइंस एंड टेक से आ गए, जैसे कोई केमिस्ट्री का केमिकल पूछ लिया तो हमने सोचा कि साइंस एंड टेक से अगर हम केमिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं कि पूरी केमिस्ट्री पढ़ो, ये करो वो करो। देखिए ये जो है ना केमिस्ट्री चाहे आप पढ़ सकते हैं, लेकिन इस तरह का जो है एक ऐसा मेथड बनाना चाहिए या फिर ऐसे कह सकते हैं कि एक पार्टिकुलरली मतलब सेलेक्टिव स्टडी, ना कि डिस्क्रिप्टिव स्टडी करनी चाहिए। अगर टॉपर वाली स्टडी करनी है तो बहुत ज़्यादा एनालाइज करना पड़ेगा कि यूपीएससी का पैटर्न क्या होता है। तो हमारा इन्वायरमेंट लगभग कंप्लीट हो चुका है। तो अब ये देखिए आलमंड्स जो मैंने रात को भिगो के रख दिए थे, ये थोड़े से ना आपके जो माइंड को फ्रेशनेस देते हैं। और मैं तो सभी को सजेस्ट करूँगा कि आप भी ये थोड़ा बहुत ली कीजिए। जो है शाम में आपने भिगो के रख दिए और इसमें पानी के अंदर डाल के और सुबह को इनका जो ये होता है इस तरह से छील के आप इसको ले सकते हैं। काफ़ी बेनिफिट होगा ये आपको अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो। होप आप तो चलिए अब चलते हैं थोड़ा सा नाश्ता करने, उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट स्टडी पर।
सो दोस्तों अब हम स्टार्ट करेंगे अपनी जो ये मॉडर्न इंडिया की बुक है स्पेक्ट्रम, इसको हम पढ़ते हैं अब, और बाकी सब आप देख चुके हैं हमने क्या क्या किया सुबह से। तो थोड़ा बहुत मैं कुछ इसमें बीच में इंक्लूड करना भूल जाता हूँ, ठीक है, कोई ऐसी अनयूजुअल एक्टिविटीज़ होती हैं जिनको मैं इंक्लूड करना इतना ख़ास नहीं समझता, वो आप देख सकते हैं। तो चलिए ये अब हमने ऑलमोस्ट ये कंप्लीट कर, करेंगे, लगभग हम इसके तीन चार चैप्टर, काफ़ी टाइम लगेगा इसमें कंप्लीट करने में, एज़ यूजुअल काफ़ी टाइम लगता है स्टडी करने में और काफ़ी टाइम लगता है ये पढ़ने में। देखिए सबसे पहले जब हम रीडिंग करते हैं ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। हम लेक्चर लेते हैं दो तीन घंटे का, या किसी यूट्यूब पर हम देख लेते हैं कि सात घंटे में ये ख़त्म, सात घंटे में वो ख़त्म, और तीन घंटे में वही एंशिएंट हिस्ट्री खत्म, इस तरह से बहुत सारे आपको प्रोवाइड मिल जाएंगे। लेकिन जब आप एक्चुअली में रीड करते हैं ना तो काफ़ी टाइम लग जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, उसके बाद सेकंड टाइम में आप जैसे ही अंडरलाइट हाईलाइट कर देंगे तो कम टाइम लगेगा। तो चलिए हम इसको पूरा का पूरा लगभग हम कंप्लीट करने की तादाद पर हैं और काफ़ी टाइम भी हो चुका था हमें इसे रीड करते करते। होप आप जो है हमारे वीडियो को एंजॉय करें। इस बार का जो वीडियो है वो काफ़ी लेट है क्योंकि थोड़ा आ, कह सकते हैं शेड्यूल बहुत ज़्यादा टाइट हो गया था, एज प्री दौरे आ रहा है तो शेड्यूल थोड़ा सा टाइट हो रहा है, तो इस वजह से जो है वीडियो अपलोड करने का भी वक्त नहीं मिल रहा है। तो लगभग मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। आज जो है थोड़ा सा सूरज सन देखने को मिला लगभग आठ से दस दिन के बाद। दस दिन के बाद आप देख सकते हैं थोड़ी सी खिली खिली सी हल्की सी धूप निकल रही है, जिससे थोड़ा सा हम जो है सूरज में जाकर थोड़ा सा आराम ले सकते हैं, आरामदायक होता है। बहुत ज़्यादा ठंड है यार इधर नॉर्थ इंडिया में, आप सभी को पता है कितनी ज़्यादा ठंड होती है, फॉग फॉग का प्रकोप <laughs> ठीक है वो भी बहुत ज़्यादा होता है और काफ़ी सारा सब कुछ होता है। तो आज कई दिन के बाद, लगभग दस बारह दिन के बाद थोड़ा सा सूरज देखने को मिला है। तो ऑलमोस्ट इधर उधर देख सकते हैं आप सभी ने अपने जो कह सकते हैं रूफ़ है वहाँ पर कपड़े हैं, हमारे भी इधर कपड़े जो भी सुखाने के लिए वो भी सब डाल दिए हैं, जिससे कि थोड़ा सा हवा ववा निकल जाए और जो है नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम जो है <laughs> पहनने के काम आ जाए, क्योंकि ठंड में आप सभी को पता है बहुत ही बहुत ही ज़्यादा कम, बहुत ही ज़्यादा कम इस कपड़े को सुखाने का मौका मिलता है। जब अब दस दिन की बात मैं बता रहा हूँ, और वॉशिंग मशीन में भी आप सुखाओगे तो कब बहुत ज़्यादा इतने नहीं सूखते जितने धूप से सूखते हैं, हवा से सूखते हैं। तो चलिए अब चलते हैं सीधा हम अपने जो है स्टडी टेबल पर। हमने लंच कर लिया है, लंच करने के बाद हम अपनी स्टडी टेबल पर आए, हम पढ़ेंगे ऑप्शनल। ऑप्शनल की एक रीडिंग लेते हैं। ऑप्शनल की रीडिंग काफ़ी लंबी होने वाली है। लंच के बाद लगभग हमें दो से तीन बजे, दो ढाई बजे हमने अपना स्लॉट स्टार्ट किया है और ये लगभग दो से तीन घंटे का हमारा, ढाई घंटे का लगभग स्लॉट रहेगा, जिसमें हम पूरा हम अपना जो ऑप्शनल है इसको कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे। पूरे ऑप्शनल को कवर करने की नहीं, जो भी हमने टारगेट डिसाइड किया है थ्री चैप्टर का वो हम कवर करेंगे। थ्री चैप्टर का टारगेट और थोड़े से साथ साथ में नोट्स बनाएंगे और बाकी की जो इंस्टीट्यूट के नोट्स हैं वो भी हम मैं साथ साथ में यहाँ पर देखता हुआ चल रहा हूँ, जिससे थोड़ा सा आपको पता चल जाए कि क्या आपकी एक डिमार्केशन अगर आपकी हो जाती है ना कि हाँ इस डिमार्केशन के अंदर अंदर आपको रहना है और यहीं पर ही स्टडी करनी है, तो यही काफ़ी बहुत अच्छा रहता है, जिससे आप कह सकते हैं, जिससे आप वहाँ के बाहर नहीं जाते और उसके अंदर अंदर रहते हैं, उस अंदर अंदर रहते हैं, हर कोने में आप झाँक कर देख लेते हैं। अब मान लीजिए एक रूम है, रूम में हमने एक रूम कर दिया तो रूम के आप हर कोने में घूमेंगे। तो इसी तरह से अपनी एक प्रिपरेशन की एक डिमार्केशन लाइन भी होनी चाहिए जिसके आप हर कोने में घूम घूम के अच्छे से उस कोने को समझ लें, याद कर लें और बेटर से अपने माइंड में बसा लें, अपनी थॉट डेवलप कर लें। यही एक UPSC aspirant की यह है, एक UPSC aspirant की मांग होती है या यूपीएससी की डिमांड होती है from an aspirant who are preparing for UPSC और IAS examination and any other examination conducted by UPSC। तो यही सब डिमांडेड होती है। होप आप जो है मेरे ब्लॉग को एंजॉय करें। लगभग मेरा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका था और जो है डिनर का वक्त हो चुका था। मैं डिनर के लिए गया और डिनर के लिए जाया, सॉरी फॉर मैं इंक्लूड करना भूल गया डिनर। और उसके बाद इंक्लूड करने के बाद अब मैं आता हूँ नेक्स्ट टारगेट हम करते हैं। नेक्स्ट टारगेट हमारा थोड़ा सा हम करंट अफेयर को रिवाइ रीड करते हैं, करंट अफेयर को रीड करते हैं, थोड़ा सा यूट्यूब की वीडियो पे देखते हैं और करंट अफेयर को रीड करते हैं। करंट अफेयर को रीड करने के बाद हम काफ़ी लगभग कह सकते हैं कि हमें जो है शाम के रात के लगभग सात, क्योंकि यहाँ पर रात काफ़ी जल्दी हो जाती है नॉर्थ इंडिया में। आपको सब जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिन जो है छोटा होने लगता है, विंटर, ठीक है, विंटर सोलिस्टिक चल रहा है ना ये, तो तो यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो लगभग यही आज का व्लॉग हमारा रहेगा। थोड़ा सा हेक्टिक शेड्यूल है तो आप मैनेज भी कर सकें, आप भी अपना टाइम इस तरह से मैनेज करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। I hope आपने ये हमारा व्लॉग एंजॉय किया होगा और आपको भी पसंद आया होगा। ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में।